नमस्कार दोस्तो आज आपका गीता कुकींवल में स्वागते आज हम बना रहे नए तरीके से मेती मलाई का थेवला रिजल्ट आप देखी रहे दोस्तो कितना सौप्ट है देखने में इतना बढ़िया लग रहे है खाने में तो एक नमबर लगता है दोस्तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तो आखरी तक वीडियो देखना है अभी तक आप हुमारी चैनल पर नहीं होगे तो सब्स्राइक करना है और वे लाइकel में भी क्लिक करना है तो छलो फिर जाधा पाति करेगे निए बनाना स्टार्ट करते है यहाँ पर हमने दो पब जि और इसके साथी तुरण हमने डाल देनी मेथी ये करने का कारण इसलिए दोस्तों इसे हमें ऐसे ओल में छोक दे देते न तो इससे क्या होता है हमारी जो मेथी का जो कड़वापन निकल जाता है और यहाँ पर एक कड़ गितने हमें धन्या डाल देना है और इसके साथ हमें ड से गला लेते हैं अभी आप देख रहो है मेथी अच्छी तरसे गल गई है और पानी भी छोड़ दिया हुआ है इसी तरह से अभी हमें गैस बन कर देना है अभी यहां पर एक बॉल ले लेना है यहां पर तीन कप जितना हमने घ्यू काटा लेना है दोस्तों और थोड़ा में बचाके रखोगी डस करने के लिए बस हो गया और यहां पर हमने डाल देनी जो मेति जो मैं हमने पका के रखी थी वो डाल देना है इसके साथ यहां पर हमने देड चमच काश्मीरी मिर्ची पाउडर लेना है दोस्तों यह तिखी वाली थोड़ी भी होती नहीं कलर बहुत अच्छा आता है थेपले में, इसके साथ जाने वाला है धना और जीरा की पाउडर आधी चमच, आधा चमच गरम मसाला एड़ कर लेना है, यहाँ पर डालने आधी चमच शक्कर, अभी आपको लगा शक्कर डालिया है, सब मीठा पन लगेगा, खाने में टेस्ट नहीं तो छेर कल्या लसन लिये और आधा इंच अधर का तुकडा लिया, अभी आपको लग रहा है यल्लो क्यों दीख रहा है, यल्लो इसले दीख रहा है क्यों मैं यहाँ पर मसाला बना के रखती हूँ, कभी भी मुझे जट पेट कुकिंग करने है तो मैं मसाला रेडी बना के इसकी वीडियो आपको चाहिए तो हमें कमेंट करके बता देना है, इसके साथ जाने वाले आधी चमच हमें अजवाइन लेनी है, अजवाइन को कभी भी हातों से क्रश कर ले लेना है, क्रश करने से क्या होता है जो थेपले की जो फ्लेवर बहुत बढ़िया लगती, अच् अज़ा ध़ी डालने से क्या होता है, थेपला हमारा ज़्यादा टिकता नहीं है दोस्तों, फिर एक हपते से अंदर ही खराब हो जाता है, तो आपने सजेस्ट में करूगी तीन चमच फ्रेश वाला ध़ी डालना है, खटा वाला ध़ी हापे यूज थोड़ा भी नहीं करना है, अभी इहाँ पर हम डालेगे घर की मलाई, अभी आपको लगा धही डाले, मलाई डाले, मलाई डालने का कारण इसलिए दोस्तों, हमारा जो थेपला इदम कड़त बन जाता है, कभी सॉफ्ट नहीं बनता है, तो मलाई डालने से ये जो थेपला बहुत ही सॉफ्ट बनता अब यहां पर मैंने क्या करना इसको ऐसे स्पंज कर लेना है हलका सा पानी ले लेते हैं हाथों को गिला कर लेना है हलका सा ज्यादा नहीं करना है इसको खिल करना है हमारा पानी ख करते हीं हालका सा पानी कतर दोmm इसको कर लेते हैं अभी हम 19 लिए सच करने को रख देना डो अब यहां पर हमारे 15 मेंट हो चुके हम लोग डो डो को से कटर लेगे अच्छी तरसे हमारा दो अब यहां पर एक चमच ऑल डालना है और हम लोग चकले पर ले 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 आ यानि अच्छी तरसे दोनों हातों से इससे मल लेना है यानि उपर अंदर से नीचे इधाम पूरा दो हमारा चिकना भी हो जाएगा और पर्फेक्ट बन जाता size के करूगे ज़्यादा बड़े भी नहीं और ज़्यादा छोटे भी नहीं ऐसको ऐसे हाथ से जोब गोल गोल कर लेना है perfect अभी सारे पेडे हमें इसे बना अह coy यहां पर हमने सारे पेडे बना ली अभी एक पेड़ा ले-लेते हैं जैस्को आपको बताया था कि डो हमने पहले बचाके रखना है हलका सा एक की बार डस कर लेते हैं और इसको हमेसे फेले पूरी की जैसे बेल लेना है इसी तरह से इसका एक कारण बताती हूं यह करने से क्या हुआ आपका थेपला अच्छा बनता है खाने में बहुत ही टेस्टी भी बन अच्छी तर से में इसे स्प्रेट कर लेना है थोड़ा ज्यादा ही लगा लेना है और इतना टिकता भी ज्यादा ही एक दौपता अच्छी तर से जाता है हलका सा घ्यो काटा डाल देना इसके अंदर ही इसको हमें ऐसे फोल कर लेना है इसको भी हमें थोड़ा घ्यो काटा एक बार ही अभी थोड़ा डस कर लेते हैं अभी कर दोको जो सेफ में आपको परत क्यूंड जाते ओंग आस को बेल सकते हो दोस्तों अभी हम पहले बना तेल में इसको अच्छी तो से पका लिया हुआ है कच्छा डाल देते हैं हम लोग मेती तो फिर क्या होता है कड़वा लगता है पिर हम लोग खा नहीं पाते हैं देखो इसी तरसे हमने गोल रोटी के जैसे बेला है दोस्तों जादा पतली भी ने बेलनी जादा प्रफेक्स तो चलो भी आप इसको सेक लेते हैं अब इहांपर हमारा तवा चीता से गरम हो कुका है और गैस की प्रेम अमें धिमिकर लेनी अब इहां पर में खेपला ढाल देना है दोस्तों हां दोस्तों कभी भी थेपला या पराठळा कुछ भी बनाते होगे तो आपने क क्या करना है लोखंड की तभी पे ही करना है लोखंड की तभी पे जितना स्वाद होता है उतनी नॉन्स्टिक या जर्मन की तभी पे नहीं होता है देख रहो अब इसको में इसे पल्टी कर लेना है और ग्यास की प्लेम धिमी करने फास ग्यास पे हमें कभी भी थेपला या प अब आपको लगा इतना सारा घी वाप रहां घी तो ज़्यादा ही चाहिए तब ही जाके यह एक या दो अप्तितक हमारा थेपला रहता है कम घी डाल दोगे ने दोस्तों फिर हमारा थेपला जिसे चे वेसे रिजल्ट नहीं आएगा अब यहां पे भी हमें घी डाल देना है इसको अच्छी तसे सेक लेना है और गयस की प्रेम हमें धिमी ही रखनी है फास गयस पर हमें करना नहीं है दोस्तों वाव कलर देख रहो इसको ऐसे चम्चे के साथ है इसको ऐसे सेकते जाना यानि यह सारी जगह से इदम पक जाता है कच्चापन हमें लगता आने तो हम लो आफ था किसी के इस साथ भी आप खा सकते हूं या इसको तोड़के भी बताएगए यानि आपको डिजट माग भी पढ़ेगा आध को आज का हमारा वीडियो कैसे लगा तो में कमेंट करके जरूर बताना और इसे प्यारोर सपोट करते रहे दोस्तों धन्यवार